क्या बात है Uday,
Good afternoon sir.
good afternoon, good afternoon Uday. हाँ जी उदय, कहाँ से आप?
सर मैं जलंधर पंजाब से।
ओके, जलंधर से, प्रॉपर जलंधर से ही है।
हाँ जी हाँ जी।
और इंजीनियरिंग कहाँ से किया?
सर मैंने DAV Institute of Engineering and Technology से, डेविड से।
डेवियट्स किया। ओके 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 भाई, पास आउट ईयर क्या आपने मेंशन किया यहाँ पे?
सर ट्वेंटी वन हाँ जी सर।
2021। हाँ हाँ जी, बताओ तो क्या डाउट है तुम्हारे?
सर मैंने ना जैसे मास्टर्स के लिए ना कनाडा में अप्लाई किया है।
हाँ,
तो मैं सितंबर सिक्स को मेरा सेशन शुरू हुआ है वहाँ पर, और मैंने construction engineering and management field choose की थी।
ऑनलाइन किया है क्या?
अ, नहीं, वहाँ पर कनाडा पे जाना है मैंने सितंबर में,
अच्छा, सितंबर में जाना है। <clears throat> तो 2021, 22 में, ओके।
अगले साल ट्वेंटी टू में।
हम्म हम्म।
तो अब मैंने आपको पूछना था कि उस दौरान मुझे क्या मतलब करना चाहिए, क्योंकि मेरे पास आठ नौ महीने हैं अभी, आठ महीने।
अच्छा, मतलब उससे पहले क्या करना चाहिए, राइट?
हाँ जी। मैं आपको थोड़ा सा सिलेबस भी दिखा देता हूँ उसका, अगर आप कहते हो व्हाट्सएप कर सकता हूँ।
बिल्कुल, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, व्हाट्सएप तो मुझे सिलेबस शेयर कर दो। और अ, दूसरी चीज़, अ, जो दूसरे बच्चे भी जो इस वीडियो को भी देखेंगे उनको भी बताओ कि तुमने अप्लाई कैसे किया था, सो that कि they can we get the awareness कि अच्छा हाँ यार मैं भी कर सकता हूँ कि नहीं। जैसे बहुत से बच्चे होते हैं ना जो बाहर जाना चाहते हैं, तो तुमने कुछ जीआरई वगैरह दिया था क्या?
हाँ जी सर। नहीं सर, मैंने आइल्स का एग्ज़ाम दिया था।
आइल्स का एग्जाम दिया था, ओके।
हाँ जी। तो क्या कहते हैं फिर उसमें मेरे से- मतलब बैंड्स मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है, उसे फुलफिल करना होता है।
हाँ, कितने बैंड थे तुम्हारे?
सर मेरे सेवन थे।
अच्छा सेवन थे, ओके, तब तो अच्छा था ना। तो कन- कनाडा में मिला तुमको ना?
हाँ जी। हाँ जी सर।
ओके ओके, सही है। वैसे भी मैक्सिमम पंजाबी, दूसरा पंजाब वही है। <laughs> तो मैं भी मैं भी चंडीगढ़ में था, तो मेरे अ, मतलब हर तीसरा फ्रेंड लगभग उसके घर में कोई ना कोई कनाडा में ही रहता था।
हाँ जी सर।
चलो अच्छी बात है ये।
हाँ जी सर।
फिलहाल तुम अपना सिलेबस शेयर कर दो। देखो कंस्ट्रक्शन मैनेजमेंट का, का जो कोर्स होता है ना, ये पूरा बीम ओरिएंटेड होता है, ठीक है। अच्छा तुमने सिलेबस शेयर किया, ठीक है।
हाँ जी हाँ जी सर।
तो इनके सिलेबस को भी चलो हम लोग देख लेते हैं गाइस। यहाँ पर प्रेजेंट, ओके, आपका जो इसमें सिलेबस में मेन रूप से देखिए क्या है, जो मैंने आपको पहले ही बता दिया, building information and modelling in construction, ठीक है, आपके ये यहाँ पर सबसे मेन है।
हाँ जी।
उसके बाद है बिल्डिंग इकोनॉमिक्स, जो कि बीआईएम का ही पार्ट है, फंडामेंटल ऑफ इकोनॉमिक ऑफ मैनेजमेंट, और उसके बाद modular of off site construction कैसे होता है उसके बारे में बताएँगे, कंस्ट्रक्शन प्लानिंग एंड कंट्रोल।
हाँ जी। इसमें से सर मुझे सात सब्जेक्ट चूज करने हैं कोई भी अपनी मर्जी के, इन अट्ठाईस क्रेडिट्स में से, जो क्योंकि ना इसमें टोटल पैंतालीस क्रेडिट है।
अच्छा सी, ओके, इस अट्ठाईस में से आपको। ओके।
तो ऊपर जो पाँच क्रेडिट कोर्स है वो तो करने ही करने हैं।
अच्छा पाँच में लेकिन केवल मुझे केवल दो ही दिख रहे हैं।
उसके अलावा <clears throat> जो नहीं नहीं, जो मैंने आपको फोटो भेजी ना, ऊपर पहले फाइव क्रेडिट कोर्स लिखा हुआ है।
ओके। ओके हाँ वो फाइव लिखा है बट उसमें फाइव में केवल दो दिख रहे हैं।
फिर उसके बाद नीचे फिर, हाँ, वो दोनों करने ही करने हैं कोर। हाँ वो मतलब एक चार क्रेडिट का है, उसके आगे ब्रैकेट बनी है ना, और एक वन, ये दो तो करने ही करने हैं।
हाँ।
फिर जो उसके नीचे अट्ठाईस क्रेडिट्स मिनिमम जो लिखे हैं, मतलब उसमें सारे चार चार क्रेडिट के कोर्स हैं, तो एटलीस्ट सेवन तो करने ही होंगे।
ओके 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 ये चार। हाँ हाँ। ओके।
और जो बाकी जो बारह क्रेडिट्स बचेंगे वो मेरी मर्जी है, मैं स्ट्रक्चर से भी कर सकता हूँ, ट्रांसपोर्ट से भी कर सकता हूँ, जियोटेक से भी कर सकता हूँ, या इसी में से भी कर सकता हूँ सारे।
मतलब ओके। वो बारह अलग है वो बारह अलग है मतलब।
हाँ वो, हाँ जी, या करने को मैं इस ऊपर टोटल मेरे फोर्टी फाइव क्रेडिट्स मेरे को पूरे करने हैं।
Okay. Okay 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 got it.
जो पाँच क्रेडिट कोर्स है वो कंपलसरी है, और अट्ठाईस इनमें से कम से कम करने हैं, मतलब सेवन सब्जेक्ट हो गए। और जो रिमेनिंग जो तीन बारह क्रेडिट्स मतलब जो तीन सब्जेक्ट रह जाएंगे वो मेरी मर्जी है, मैं अट्ठाईस में से भी कर सकता हूँ, या मैं कोई और सब्जेक्ट के भी कर सकता हूँ, स्ट्रक्चर के, ट्रांसपोर्ट के, जियोटेक के।
ओके. हम्म। देखो इसमें अगर तुम मेरे से इंपॉर्टेंट जानना चाह रहे हो कि कौन कौन सा मैं करूं।
हाँ जी हाँ जी, मतलब ये भी चलो आप बता दीजिए, और मैं कौन से सॉफ्टवेयर्स करूँ ताकि इस फ्री टाइम को अच्छी तरह यूटिलाइज कर सकूँ जो मेरे पास अभी है।
ओके। फिलहाल मैं पहले आपको ये बता देता हूँ कि इसमें से जो इम्पोर्टेंट है जो आपको बहुत ज़्यादा यूज में आएंगे, इसमें से पहला तो आप जरूर करिएगा building information modelling in controls, ठीक है। दूसरा आप यहाँ पर uh, क्या बोलते हैं बिल्डिंग इकोनॉमिक्स के बारे में जानिए, क्योंकि वर्ल्ड में पता नहीं कितने ऐसे ऐसे जगह पे अलग अलग तरीके से चल रहा है, तो उसके बारे में जानेंगे तो आप ज़्यादा एक्सप्लोर कर पाएंगे।
जी सर।
और यहाँ पर तीसरा है ब्रदर प्रोजेक्ट कॉस्ट एस्टिमेशन, ये और एक कंस्ट्रक्शन प्रोसेस, ये दो जरूर सीखेगा, ठीक है, कंस्ट्रक्शन प्रोसेस, ठीक है।
जी सर। हाँ जी। ठीक है सर।
और इसके बाद आप यहाँ पर ले सकते हैं बिजनेस प्रैक्टिस इन कंस्ट्रक्शन।
हम्म।
अगर बिजनेस के बारे में आप जान रहे हो तो फिर आपके लिए ईजी हो जाएगा ना। और ये लास्ट वाला भी काफ़ी काम की चीज़ है, infrastructure system and modelling of simulation.
हाँ जी।
Simulation मतलब होता है काम को मिला के कैसे करना है, ठीक है। तो ये भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, तो ये आप चूज कर लीजिए, बेटर रहेगा, ठीक है। बाकी एक बार आप भी देख लीजिए, बट मेरे according these are the best.
ठीक है।
चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपसे स्टॉप कर देते हैं इसको। अब आपको बता देता हूँ कि अभी आप सात महीने क्या कर सकते हो। तो देखो ब्रदर, ये जितना आपका सिलेबस है मैक्सिमम सब कुछ बीम से ओरिएंटेड है, ठीक है। सात महीने आपके पास है।
हाँ जी।
मैंने आपने अगर Unique Civil ऐप है आपने डाउनलोड किया है क्या?
नो सर, वो मैं भी कर लूँगा।
ओके, एप्लीकेशन, हाँ एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके अंदर ब्रदर आपका revit आर्किटेक्चर है, revit स्ट्रक्चर है, autocad है, revit एमईपी है, नेविसवर्क है, स्केचअप है, 3ds max है और tekla है।
हाँ जी।
ये आठों चीज का पूरा कॉम्बो है।
हाँ जी।
और ये आठों चीज ब्रदर पूरा का पूरा बीम ओरिएंटेड है, मतलब अगर इसके आप माध्यम से जाते हो पूरा इसके अंदर बीम का कॉन्सेप्ट, मतलब एलओडीज जो उसमें कंस्ट्रक्शन प्रोसेस दिया हुआ है वो सब कुछ उसके अंदर ऑलरेडी हमने बता रखा है, ठीक है।
ठीक है।
उसके बाद कॉस्ट एस्टिमेशन वो भी हमने उस कोर्स के अंदर ही बता रखा है, एलओडीज वगैरह सब कुछ। उसको पढ़ने में अप्रॉक्स आपको सिक्स मंथ लगेंगे, और अगर आपने सिक्स मंथ उसको सही से स्टडी कर लिया तो इसके बाद जब आप जाएंगे तो वहां पर आपको बीम का बहुत से टॉपिक्स लगेंगे, यार ये तो मैं जानता हूँ, ठीक है, वो सबसे बेस्ट आपके लिए रहेगा, ठीक है।
हाँ जी। ठीक है।
ऐप में देख लेना, स्टोर में जाओगे तो स्टोर में बीम का पूरा, अ, एट स्किल्स का पूरा सेट है, ठीक है। बाकी अगर कुछ डाउट रहेगा उसमें आने में तो अपना डेली डाउट लेक्चर होता है, वहां पे आके पूछ लेना।
हम्म, मतलब एट सॉफ्टवेयर है उसमें टोटल?
एट सॉफ्टवेयर है, पूरा टोटल सेट है उसका अंदर, ठीक है। तो वो आप करोगे तो मेरे अकॉर्डिंग आपका आठ महीने यूटिलाइजेशन होगा, प्लस उसी सेक्टर में होगा जिस सेक्टर में आपको रिक्वायर्ड है, ठीक है।
ठीक है सर।
तो मतलब कि आपके लिए बेटर ही रहेगा वो।
हाँ जी सर।
मैं आपको दिखा देता हूँ एक मिनट यहाँ से अगर पॉसिबल होता है तो।
ओके सर।
ये है brother B I am hopes आपको दिख रहा होगा ना स्क्रीन।
हाँ जी सर।
हाँ, तो यहाँ पे देखो ये बिल्डिंग इंफॉर्मेशन मॉडलिंग का सब कुछ पूरा कंटेंट ही है इसके अंदर। और इसके अंदर सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि ये देखो आपको कैट का पूरा आ जाएगा, revit स्ट्रक्चर, revit आर्किटेक्चर आ जाएगा पूरा। यहाँ कंटेंट में भी आप देख सकते हो, autocad पूरा आ जाएगा, Revit architecture, Revit structure, Revit MEP, SketchUp, Navisworks, 3ds Max, Tekla. और आगे हम लोग एमएसपी भी इसमें ऐड करने की प्लानिंग चल रही है। जो आप यहाँ पर सीखोगे जाके कनाडा में, वो एमएसपी मैं इधर ही आपको भी सिखाने वाला हूँ, मतलब फरवरी तक हम लोग सोच रहे हैं इसको ऐड करने के लिए। तो इस तरह से अगर आप जाते हो तो आपका टाइम का सही यूटिलाइजेशन हो जाएगा उदय। और बताइए कोई डाउट?
मतलब मैं इस दौरान यही बेस्ट रहेगा मतलब।
मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि आप उसी का कोर्स करने जा रहे हो आप,
और- हम्म, हाँ जी हाँ जी।
तो उसी चीज का ही आप करके रखो।
सर वो ने आपने जो सब्जेक्ट्स बताया था वो एक बार दोबारा रिपीट कर दो कि मैंने नोट नहीं किया था।
हाँ बताइए।
एक तो अपने बिम का था, जो मैंने आपको सिलेबस भेजा था ना।
आ, अच्छा इसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई, हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ जी, सिलेबस में वो जो अपने।
ये जो सब आप बात कर रहे हो ना, ये सब रिकॉर्ड है, ठीक है। तो ये आपको मिल जाएगा, वीडियो फॉर्म में मिल जाएगा, उसमें सारे टॉपिक्स मैंने दिखा रखे हैं, देख लेना उसको,
ठीक है ठीक है। ठीक है सर।
ठीक है। तो उससे आपको क्लियर हो जाएगा। तो ये ब्रदर इसमें जो फ्री टाइम है आपका, मेरे अकॉर्डिंग अगर आप बीम में ही करियर बना रहे हो, ये पूरा बीम का ही प्रोसेस है, ठीक है, बिल्डिंग इंफॉर्मेशन मॉडलिंग का, तो इसी में कर लो, आपका बेहतर रहेगा आपके लिए।
हाँ जी।
और तो कोई डाउट नहीं है?
और सर मुझे etabs करना चाहिए?
और नहीं, जो आप करने जा रहे हो ये पूरा कंस्ट्रक्शन प्रोसेस का काम है पूरा का पूरा, ठीक है। इसमें etabs में आपको जाने की नीड नहीं है।
ठीक है सर।
ईटैब में तब करना जब वो जो बारह क्रेडिट एक्स्ट्रा हैं आपके, वो आप स्ट्रक्चर वाले अगर चूज करते हो तब ईटैब और स्टेट करना,
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
ठीक है सर।
ठीक है, तो वो तब आपके हेल्प में आएगा। बट मैं बोलूँगा पहले इसको करो, क्योंकि मेन सामने आपकी जो क्रेडिट्स हैं वो यही वाले हैं, तो आपके लिए यूजफुल हो जाएगा, है ना।
हाँ जी सर।
तो उस, हाँ, तो अभी आपने अभी अप्लाई किया था या फिर कब अप्लाई किया था?
हाँ जी सर। सर मैंने इस मंथ किया था अप्लाई।
अच्छा, उनके थोड़े बहुत चार्जेस वगैरह थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दो, जो सो दैट कि अगर कोई और रहेगा तो उसकी हेल्प हो जाएगी ना। थोड़े से मतलब जैसे कि आइल्स का तो मुझे पता है टेन थाउजेंड उसका रहेगा ना, आइल्स का एग्जाम का।
हाँ जी सर। फोर्टीन सेवन हंड्रेड का एग्ज़ाम होता है।
अच्छा, अभी बढ़ गया है इसका फीस। मैं 2016 में जब था तो मेरा एक दोस्त दिया था, तब टेन थाउजेंड था।
हाँ जी।
चलो, एग्जाम देने के बाद फिर
फिर उसके बाद सर हम कॉलेजेस में ऑफ़र लेटर अप्लाई करते हैं यूनिवर्सिटीज़ में, क्योंकि हमें पता नहीं ना होता कि जिस यूनिवर्सिटी में हम लगाएंगे आएगी कि नहीं, तो हम तीन चार में कर देते हैं अप्लाई, एटलीस्ट एक से तो आ ही जाए।
ऑफर लेटर। ओके, करेक्ट। उसके चार्जेस रहते हैं
हाँ जी सर, वो अलग अलग कॉलेज के अलग अलग सिस्टम होता है एप्लीकेशन फ़ी का। कईयों की सौ डॉलर होती है फ़ीस, कईयों की एक सौ दस, कईयों की वन फिफ्टी, डिपेंड करता है वो कॉलेज यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी।
सौ डॉलर। ओके, जिसमें तुम्हारा कितना अप्रॉक्स जो तुमने अप्लाई किया है उसकी फी कितनी है अप्रॉक्स?
सर मैंने दो यूनिवर्सिटीज़ में किया है, एक कंकॉर्डिया में उसमें वन हंड्रेड डॉलर थी, और एक मैंने यूबीसी में किया था उसमें वन सिक्सटी एट डॉलर थी फ़ीस,
ओके, ये अ, ये, ये जो ये रजिस्ट्रेशन अमाउंट है या फिर ये फी है?
कैनेडियन डॉलर में। ये एप्लीकेशन फ़ीस होती है और ये नॉन रिफंडेबल होती है।
एप्लीकेशन फ़ी है। और उसके बाद ओके, नॉन रिफंडेबल है, मतलब आपका दोनों में गया है, कुल मिला के आपका hundred hundred two hundred dollar दोनों में गया।
वन सिक्सटी एट एक साइड पे, एक साइड पे हंड्रेड।
और हंड्रेड, करेक्ट। चलो अभी तो हो गया तुम्हारा, तुमने एप्लीकेशन डाल दिया और तुम्हारा शायद सिलेक्शन भी हो गया एक में ना?
हाँ जी। हाँ जी सर।
हाँ, किस में हुआ?
कंकॉर्डिया में हो गया, दूसरी की मैं वेट कर रहा हूँ।
ओके, मे भी उसमें भी हो सकता है, ऐसा है।
इस हाँ जी हाँ जी।
और फिर उसके बाद उसके फीस प्रोसेस पता किया है क्या, कितना अप्रॉक्स फीस जाएगा?
फिर वो सर मैं अब जैसे जैसे ऑनलाइन करता रहूँगा आगे मुझे पता लगता रहेगा, क्योंकि मैं भी किसी की हेल्प से कर रहा हूँ अप्लाई, वो भी मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ।
अच्छा, करेक्ट। नहीं नहीं, बहुत बढ़िया है। और इसके बाद तुम अब धीरे धीरे प्रोसेस में चले जाओगे तो वहाँ खुद ही सिस्टम हो जाएगा, प्लस कुछ ना कुछ पार्ट टाइम काम वगैरह भी हो जाएगा, तो फिर अपने आप ही सब मैनेज हो जाएगा, है कि नहीं?
हाँ जी। हाँ जी सर, पार्ट टाइम वर्क में भी थोड़ा बता सकते हो क्या करना चाहिए?
नहीं
सर भी कह रहे हो नहीं यहाँ पर इस टाइम पे अगर कुछ करना हो।
आ, वहाँ पर अच्छा, इस टाइम पे, इस टाइम पे तो तुम्हारे लिए सबसे बेटर रहेगा कि तुम जिस जिस फील्ड के लिए जा रहे हो। देखो मेरा क्या मानना होता है कि अगर मुझे इस कप के बनाने की फैक्ट्री के तरफ ही जाना है तो कप के बारे में ही इंफॉर्मेशन लो, कप के बारे में ही काम करो, तो ज़्यादा बेहतरीन होगा।
हाँ जी।
तो कप के बारे में कैसे जानना, मतलब आपको बीम के बारे में, तो जैसे आपने revit आर्किटेक्चर revit स्ट्रक्चर मान लो सीख लिया, ठीक है, आगे आप एमईपी सीखो, नेविसवर्क सीखते रहो, बट revit आर्किटेक्चर और revit स्ट्रक्चर तो आपने सीख लिया है, इसके बेस पर फ्रीलांसिंग कर सकते हो आप, ठीक है।
हाँ जी। हम्म, हम्म,
इसके बेस पर अपना पहले तो कुछ लोगों के फ्री मॉडल्स बनाओ, और फिर उसके बाद धीरे धीरे जब तुम्हारा लेवल इंक्रीज हो जाएगा तो लोग बोलेंगे हाँ यार ये तो अच्छा बनाता है, चलो इसको कुछ गिफ्ट करते हैं, दो हज़ार तीन हज़ार चार हज़ार रुपये गिफ्ट।
ठीक है सर।
धीरे धीरे इस प्रोसेस से जाओगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा।
दूसरे काम करोगे तो तुम्हारा माइंड सेट भी गड़बड़ होगा, क्योंकि अब तुम पूरी तरीके से डेडिकेटेड हो कि तुम्हें कनाडा में जाके ये कोर्स करना है और जहाँ तक वहीं सेटल भी होना है है ना।
ओके सर। हाँ जी हाँ जी सर।
तो मैं बोलूँगा तुम बीम से रिलेटेड ही कोर्स कर रहे हो तो वही कोर्स करो और बीम से रिलेटेड ही फ्रीलांसिंग करो। फ्रीलांसिंग नहीं करना चाहते हो, अगर तुम फ्री हो तो कोई आसपास में आर्किटेक्ट हो, ठीक है, तो उसको जाके बोल दो कि मेरे पास revit आर्किटेक्चर revit स्ट्रक्चर का अच्छा स्किल्स है, चाहे तो आप टेस्ट ले लीजिए।
हाँ जी सर।
अब स्किल कैसे आएगा तुम सीख लो, मैंने बता दिया तुमको कैसे सीखना है। तुम आ, उनको बता दो कि सर मुझे ये आता है, आप चाहे तो टेस्ट ले लीजिए, और जो भी अमाउंट देंगे, क्योंकि तुम तो वैसे भी पार्ट टाइम कर रहे हो, जो भी अमाउंट देंगे I am okay with that.
हाँ जी। हाँ जी।
तुम्हारी प्रैक्टिस भी हो रही है, इधर बीम भी सीख रहे हो, और सात महीने बाद तुमको चले ही जाना है,
हम्म, हाँ जी सर।
है ना। तो यही सबसे बेटर ऑप्शन रहेगा। तुम्हारे यहाँ पे बहुत आर्किटेक्ट हैं, ठीक है, तो उनसे सिर्फ कॉन्टेक्ट करो, लेकिन वो कॉन्टेक्ट में भी काम देखेंगे आपका तब रखेंगे।
हाँ जी सर।
तो revit आर्किटेक्चर revit स्ट्रक्चर को स्ट्रॉन्ग करके तो उनके पास चले जाओ।
मेन मतलब सबसे पहले मैं revit आर्किटेक्चर और revit स्ट्रक्चर से स्टार्ट करूँ फिर?
हाँ हाँ, और autocad मस्ट है, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपको autocad आता है,
हाँ जी सर, टू डी आता है सर।
ठीक है, थोड़ा ही आता है तो फिर इसमें इस जो कोर्स है बीम का, इसमें टू डी ना, तो हाँ टू डी ही चाहिए, autocad टू डी ही चाहिए, autocad थ्री डी कोई यूज नहीं करता उधर, ठीक है।
नहीं, टू डी टू डी। हाँ जी। हाँ जी सर।
तो इसमें करके आप चले जाइए, आपके लिए बेहतरीन होगा उदय।
हाँ जी सर।
चलिए, शायद आपको कुछ हेल्प हुआ होगा।
हाँ जी हाँ जी सर।
हाँ चलिए ठीक है, हाँ बोलिए।
मगर अ, यही पूछना था मैंने।
ओके ओके ठीक है, और कोई डाउट तो नहीं है ना?
नो सर, यही मैंने पूछा, ये पूछना था।
चलिए ओके, कोई बात नहीं, thank you so much for join. और चलिए फिर आपको जो भी आगे डिस्कस रहेगा, कुछ रहेगा तो डिस्कस करिएगा, बताइएगा, ठीक है।
हाँ जी सर।
ओके चलिए, और आपके वजह से कई लोगों को इन्फॉर्मेशन इसी बहाने मिल गई। आ, कई लोगों के क्वेश्चन भी आ गए ना हमारे पास कि अगर मुझे बाहर कहीं जाना है तो क्या प्रोसेस हो सकता है, उनके लिए आइडिया मन हो जाएगा ना।
हाँ जी हाँ जी।
तो ये एक अच्छी चीज़ हुई।
हाँ जी हाँ जी sir.
चलिए, thank you so much.
Thank you sir.